हेलो दोस्तों स्वागत आपका अपने चैनल टार्गर्टेट पर दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ आपकी वीडियो की स्क्रीन के उपर आपको थ्री डोट्स दिये होंगे आप उस थ्री डोट्स पर क्लिक करके अपनी वीडियो की क्वालिटी को प्लीज 360 पिक्सल और 480 पिक्सल पर कर लो ताहां कि वीडियो क्वालिटी आपको इस वीडियो की अच्छी तरह दिख पाए दो दोस्तों एनिमल्स में सब कुछ स्टड़ी कर लेंगे ठीक है चलिए हम स्टार्ट करते हैं बेसिकली एनिमल्स दोस्तों दुनिया की हर एक जगा में पाई जाते हैं कुछ होते हैं लेंड में रहते हैं कई ऐसे भी होते हैं जो लेंड पर भी रहते हैं दोस्तों जैसे हमको फूड चाहिए पानी चाहिए रहने के लिए घर चाहिए etcharini-уль-ym ayudar चाहिए वेटर चाहिए हैंड शीमिलरली ऐनिमल को फूर चाहिए और यंड शेल्टर चाहिए अहम सब क Snapchat श्यतर करेंगे इंफर सभए दोस्तों हम बेसिकली अनिमल को छे पार्टमें ड्वाले करते हैं' कितने ग्रूप बनाते हैं आपको सारा कुछ अच्छे तरिके से समझा के करवाऊंगा ट्रिक से कोशिश करूगा कि आपको मैं याद करवादू अगर आप सिधा स्क्रीन शूट ले लोगे कि आपको समझ लगेगा जैने लगेगा ठीक है दोस्तों तो मैं उमीद करता हूं कि आप इस वीडियो को लाज तक देखना आपको कुछ ना कुछ सिखाने के लिए जुरूर सिखा के जओंगा यहां पर ठीक है दोस्तों आगे मूव करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं आप आपको इंसेक्ट कीडे में कोड़े आ जाएंगे रेप्टाइल्स लाइक लिजर्ड होगी यानि की चिपकली एंड फ्रोग्स होगी फ्रोग भी इसमें आ जाती है गलैरी होगी ठीक है दोस्तों एंफीबियन एंफीबियन कॉन होती है एक ऐसे एनिमल जो प्ला जो लेंड चलए फिल आला को इतना पता हो निशेए कि हमें अनिमल को dai कर दिया उंगाल कट्रह्स से बद्क्रट्रह उंदा कर दिया है बे काुंदा बाडिं जारुन होगे like human being हो गए, mammals हो गए सारे birds हो गए, सारे fishes हो गए, सारे amphibians हो गए इनकी backbone होती है like crocodile हो गए, इसकी backbone होती है fish उसकी backbone होती है, birds की backbone होती है and human being की भी backbone होती है हमने दोस्तों animal की दो दुनिया बांट दी एक ऐसे animal, एक दुनिया में ऐसे animal रहती है जिनकी बैकबोन होती है और एक ऐसे अनिमल जिनकी बैकबोन नहीं होती है जिनकी बैकबोन होती है उसे हम पुलते है वर्टीब्रेट्स और इसमें कौन से अनिमल आ जाते है Mammals, Birds, Fish and Amphibians अन्हें दरब हमने एक दुनिया बसाई जिसमें रहते है इसमेल जो पाणी में रहते है कुछ ऐसे और जो ठंडे लाके में रहते हैं कुछ ऐसे गरम लाके में रहते हैं उनका habitat बेस होते उसे बोलते है अडेपडेशन दोस्तों साफ यसे kobaret सेन हमने चार दुनिया बार दी एक ऐसे और ढूर्त सॉर्ठे एयनिस फर्द parkeded वन ऐसे ए एक सेक्ट्रा लास्ट इंड नेक्स वान इज एंफीबियन अभी मैं ने बिताया है जो पानी में भी रहते हैं ये उन्हें क्या बोलते हैं एंफीबियं कि इसकी इसकी एकग्जांपल क्रोकोड़ाईट एक पाद याद रखना जितने दोस्तों एंफीबिध जितने भी ओते ना उनकी जो skin होती है काफी moist होती है like crocodile crocodile को अगर अब ध्यान सो देखो कि उसुझी जो skin होती है ना काफी soft सी होती है and moist होती है and next हम बात करते herboreal herboreal दोस्टो basically क्या होते है ऐसे animal जो tree पर रहते है like monkeyạo turret हो गया kel जो पीड पर रहते है उसी हम बोलते हैं herboreal तेक है दोस्तों दोस्तों मैं आपके PSDK point के regarding सब कुछ कराऊंगा ना जादा मैं बिल्कुल वास करूँगा काम को ना ही जादा बिल्कुल low level पर कराऊंगा बिल्कुल to the point चलेंगे हम दोस्तों next time move करते हैं based on body temperature हमने based on body temperature भी animals को दो दुनिया में बाढ़ दिया फस्त वो ले animal जो अपने अंदर से heat generate करते हैं दोस्तों आपको पता होगा जो हमारी human body का temperature normal temperature होता है वो 37 degree Celsius होता है कि कितना होता है 37 degree Celsius अगर मैं आपको Fahrenheit scale में बता हूँ तो वो होता है 98.6 degree Fahrenheit अगर आपको Kelvin scale में बता हूँ तो वो होता है 310 Kelvin अगर आपको नहीं पता तो आप प्लीज याद कर लेना इसको यह human body का normal temperature है दोस्तों इस normal temperature का मतलब किया है इसका मतलब ही है कि हमारी body के अंतर जितने भी biological reactions होतनी है जितने भी मारी body में enzymes है जो हमारे digestion चल रहा है respiration चल रहा है excretion चल रही है circulatory चल रही है वो किसके करन चल रहे है बैसिकली enzymes act करते हैं तब ही तो हमारी यह सारे organ system चल रहे है दोस्तों basically 37 degrees Celsius पे जितने भी मारे enzymes होते हैं वो इस temperature पे activate रहते हैं बाइचांस हमारी body का temperature मान लो 37 से ज्यादा हो गया लाइक 40 हो गया जा 37 से कम हो गया लाइक 34 हो गया तो इस temperature पे क्या होगा हमारे जो enzymes है वो प्रोपर वर्क नहीं करेंगे अगर प्रोपर वर्क नहीं करेंगे तो हमारी body के सही तरह organ system भी काम नहीं कर पाएंगे इसलिए दोस्तों problem होने लगते है बोडी में diseases आने लगते है सो हमें necessary है कि मारी body का temperature रमेशा कितना रहे 37 degrees celsius रहना जरूरी है 37 यह भी fix नहीं है भी 37 ही रहे 36.36 से 38 बेसिकली range होती है इसकी ठीक है दोस्तों 36 से 38 है range होती है बस आप कितना याद रखने कि mainly 37 ही माना जाता है ठीक है अब क्या होता है कि जब सर्दी होती है ठीक है जब सर छोड़के गरम लाके में चले जाते है राजसान में चले जाते है ऐसा तो कुछ भी नहीं होता हमारी body क्या करती है अंदर से hydrogen rate शीरा शुरू कर देती है ठीक है तोस्तों ऐसे animals ऐसे mammals जो अपनी body के अंदर से hydrogen rate करते हैं अपनी body temperature maintain करने के लिए उससे हम बोलते है warm-blooded animals क्य दोस्तों another category होती है cold-blooded animal की cold-blooded animal ऐसे animal होते हैं जो अपने अंदर से hydrogen rate नहीं करते हैं वो क्या करते हैं मालो अगर तो वो सर्दी को जेल नहीं पाते ना तो वो गरम लाके में शिफ्ट हो जाते हैं sleeping mode में चले जाते हैं यानि कि अगर मालो ऐसा कोई insect है जो सर्दी में रह स कुण नहीं डाशा होता है उसके अंदर से hydrogen rate नहीं होती है यह क्या करता है आश वो क्या करता है में में वो गर्मी में sleeping mode में चले जाते हैं जन गर्मी और है जाते हैं है सर्टी में अगर इनको प्रोब्लम होगी तो ये गर्में लाक़े में शिफ्ट हो जाएंगे वहां पे सौ जाएंगे अगर इनको गर्मी प्रोब्लम होगी तो तंडे लाके में शिफ्ट हो जाएंगे मिली मोड में रहते हैं like fishes frogs insects amphibians एक्सेक्टर आ वाम लिदिद है यह आई होपा को अंडर्स्टैंड हो रहा होगा आगे मुव खरते हैं ने सिर्फ नेट अनिमल्स दोस्तों डिप्रोड्ट्शन ने अनिमल्स दो तरीक शर्टेश हो सकती है मतलब दो पार्स मेंने डिवाइड़ कि एक तो ऐसे अनिमल जो एक देते हैं और एक ऐसे अनिमल जो बर्थ देती है यंग वंस को लाइक हो मन बिंग हो गया हम बर्थ देती है एंड जो दूसरा पार्ट ऐसा है कि जो एग देते हैं ठीक है बेसिकली दोस्तों अगर मैं आपको एक जनरल सी बात बता हूँ न जो एनिमल एग देते हैं जनरली एक आपको बता रहा हूँ ज्यादा तर उनके क्या होते है इयर नहीं होते है ठीक है उनके आउटसाइड दा बोड़ी नहीं होएंगे उसे हम इसमें कौन से आ जायेंगे गर मैं आपको बात बता हूं अभी मैंने आपको दो पार्ट में बताया एक ऐसे अनिमल जो बर्त देते हैं एक आग देने वाल एनिमल की ऐसे अनिमल बताओं जो एग्ज देते हैं तो यह मैंने यहां पर शो कर रखे हैं आप इनको अच्छी तरीके से पढ़ देना आपको स्क्रीनशोट ले सकते हो जा फिर आप लिख सकते हो अपनी कौपी पर क्रोकोडाइल आ जाते हैं दोस्तों जो एग्ज देते हैं ठीक है फिश आ जाती है इंसेक्ट आ जाती है सारे रेप्टाइल्स आ जाते है रेप्टाइल्स माने की सनेक्स आ जाएंगे लीजर्स आ जाए बैट एंड डोल्फिन दोस्तों खास बात है अभी मैंने आपको बताया ज्यादा तर वर्ड क्या करते हैं एग देते हैं अभी आपको पता होगा बैट यानि की चामचिटी ठीक है एक चामचिटी आपको पता क्या है एक बर्ड है यह एक ऐसा बर्ड है जो क्या करते है बच् इसे आपको नहीं जी रखेंग है इसमेंग है इसमें एक सरकल पर दिखा रहा है एक एनिमल है जो आधने पर रहता है अंड तीसरा सरकल पर नहीं जो एग देता है और इसका common region बताना है यानि कि वह animal कौन सोगा जिसमें तीन खासियत होगी यह मैंने एक से दिखा रखा रहा है ना वो पूछना चाहते हैं कि ऐसा animal बताओ जो लेंड पे भी रहता है जो वोटर पे भी रह सकता है एंड एग भी देता है अभी मैंने बता यानि कि वह पूछना पता है एक ऐसा animal बताओ जो क्या है एंफी बेन आफिबिएञान माने कि जो पाणी में भी रह सकते हैं लेंड पे रह सकता है और दूसुरी खास बत किया है वो एक देते अभी मैंने अपको पताया है उसका नाम क्या होगा ख्रोईब लग ग्रों कोडाइलके ऐसा है नीमल है जो ए आप अपने दोस्तों के चाद शेर करना लाइक करना और सब्सक्राइब करना चैनल को थैंक्स फर वाचिंग वीडियो